इस Melbourne शहर में मुझे बतौर छात्र तकरीबन छः महीने हो चुके हैं और अब मेरी जीवन शैली भी बाकी विदेशी छात्रों जैसी बन चुकी है। तो कहते हैं आप चाहे जहाँ भी हों, कठिन परिस्थितियों से होकर ही इंसान का विकास होता है। तो अब ऐसी और हाई लेवल और फिलोसॉफिकल बातें ना करके हम आगे बढ़ते हैं और वीडियो शुरू करते हैं और डिस्कस करते हैं कि एज एन international student कुछ बेसिक बातें जैसे food, documents, travel, time, job, work place या घर और घर वालों की याद। तो ये कुछ जनरल और बेसिक बातें हैं जो कि हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मेरा नाम है Jaskaranvir Singh उर्फ सनी। तो दोस्तों welcome to my YouTube channel. क्योंकि ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਯਾਦਾਂ ਹੀ ਨੇ ਬਸ। तो जब आप अपने घर पे होते हो और आप बड़े कंफर्ट जोन में होते हो, है ना, अपने घर पे बना दिया, बोल दिया, अब किसी को भी बनाने के लिए मम्मी को बोल दिया, मम्मी आप बना दो आलू के परांठे बना दो, नाल चाय बना दो। वहाँ पे सिचुएशन डिफरेंट होती है, आपको पता है आराम से बोल दिया मिल गया, ठीक है, थोड़ी बहुत हेल्प करा देते हो जाके किचन में मम्मी की, बट फिर भी है ना आपको आराम से जो बोलोगे मिल जाता है। भाई यहाँ पे यहाँ पे सहारा पता है किसका है? बिस्किट्स, मिल्क, ओट्स, ब्रेड, जो प्री पैक्ड फूड आते हैं। जो जब मैं यहाँ मूव हुआ डिफरेंट सबर्ब में अकेला, है ना, इंडिपेंडेंट, मेरी सिचुएशन थोड़ी चेंज हुई और मेरे को फिर थोड़ी सी खाने के मामले में थोड़ी परेशानियाँ झेलनी पड़ी। तो हुआ ऐसा कि यार जब मैं मूव हुआ यहाँ पे तब मेरे पास कोई व्हीकल भी नहीं था, है ना, कोई कार वगैरह, कोई बाइक या कुछ ऐसा, साइकिल वगैरह कुछ भी नहीं था। तो ये मेरे लिए और डिफिकल्ट हो गया था क्योंकि एक तो मेरे को खाना नहीं बनाना आता ज़्यादा, ठीक है, और फिर मेरे को यहाँ से शॉप्स वगैरह जाके चल के जाना पड़े, उसके बाद काम भी जाना है, ट्रैवल वगैरह करो अलग से चल के जाओ, तो काफ़ी कुछ औखा हो गया। तो सबसे पहले फिर मैंने क्या किया, मैंने कार रेंट पे ली, है ना, आते ही यहाँ पे एक हफ्ते के अंदर अंदर ऑलमोस्ट वो सीन सॉर्ट हो गया। जब मैंने फिर कार वगैरह रेंट पे ली तो उसके बाद फिर मेरे को थोड़ा ये हुआ कि यार ठीक है, अब मैं ग्रॉसरीज वगैरह लेके आना शुरू करता हूँ। तो मैं ग्रॉसरीज लेके आना शुरू करा, बट फिर वही है यार, टाइम नहीं पता लग रहा था, स्केड्यूल बन ही नहीं पा रहा था, है ना, तो कुकिंग वगैरह मैंने फिर करी नहीं, ठीक है, टू बी वेरी ऑनेस्ट। मैंने बस एक अल्टरनेटिव ढूंढा, मैंने टिफ़िन सर्विसेज ढूंढी और वहाँ से टिफ़िन लेना शुरू कर दिया, ठीक है। तो यार टिफ़िन वाला सीन बड़ा सही है अगर आप इंडिपेंडेंट रह रहे हो ना, तो यहाँ पे मैं ये सजेस्ट करूँगा कि अगर आप अकेले रह रहे हो, आपका खाने बनाने का मन नहीं करता, तो टिफ़िन को टिफ़िन ऑप्ट करो। ऑनलाइन सर्विसेज भी हैं, यहाँ पे रेस्टोरेंट्स भी होते हैं, बढ़िया टिफ़िन मिलता है, ठीक चीप प्राइस पे मिल जाता है, आपको पता लग जाएगा आपने कितने टिफ़िन एक दिन में कैसे मैनेज करना है, वो आपको अपने आप ही पता लग जाएगा टाइम के साथ, ठीक है। और सबसे बड़ी बात यार ये है कि अगर आप वेजिटेरियन हो ना तो आपके लिए ऑप्शंस और यहाँ मिनिमाइज हो जाते हैं। अब कोई है तो है नहीं यहाँ पे बना के देने वाला, जैसे घर पे तो आराम से मस्त जो भी बोलते थे मम्मी बना के दे देते थे खाना, बट ठीक है यहाँ पे अब इस हिसाब से अपने आप यार जब आप अपने आप सिचुएशन आती है ना तो आप आपको अपने आप ही सोल्यूशन मिलने शुरू हो जाते हैं, आप अपने आप ही सोल्यूशंस ढूंढते हो। तो बस यही है कि अब अगर आप आ रहे हो, आपको खाना बनाना नहीं आता ना भाई, सीख के आना अच्छे से, बढ़िया सीख के आना, ताकि आपको इश्यू ना हो। देखो यार कितनी देर तक खा लोगे बर्गर पिज़्ज़े, वही वाली बात आ गई। घर वाले जो कहते होते थे कि बर्गर पिज़्ज़े भी थोड़े टाइम अच्छे लगते हैं बाहर का खाना, घर वाले कहते होते थे कि यार ये बाहर का खाना काफ़ी टाइम बंदा नहीं खाता, थोड़े टाइम बाद ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰ ਦਾ ਹੀ ਚੇਤਾ ਆਉਣਾ। तो वही गल है, आपको फिर बाद में यही होता है कि घर का ही खाना मिल जाए, हेल्दी खाना मिल जाए, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब पता लग रहा है। तो <laughs> मम्मी बड़ा कहते होंगे सीगे कि ਸਿੱਖ ਲਾ ਬਣਾਉਣਾ ਕੁਛ। तो यार बात करते हैं रूम रेंट की और रूम की कहाँ पे होना चाहिए आपका रूम, वर्क प्लेस के पास या कॉलेज के पास, ठीक है। तो ये ये ना एक यूजुअली लोगों के दिमाग में कंफ्यूजन होती है, मतलब मेरे को भी थी काफ़ी कंफ्यूजन जब मैं रूम वगैरह डिसाइड कर रहा था। मेरे को भी था कि यार कॉलेज के पास रहूँ, है ना, या जहाँ पे काम मिलेगा वहाँ पे। अब काम आपको पहले तो पता नहीं होता कि कहाँ पे मिलना है। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि जहाँ जॉब हो, मेरे हिसाब से प्रायोरिटी तो वहीं होनी चाहिए कि जहाँ पे आपकी जॉब हो वहीं पे आप रूम लो, है ना। क्योंकि ऑन एन एवरेज यहाँ पे अगर यूनिवर्सिटी या कॉलेज की बात करें यार दो दिन लगता है ऑन एन एवरेज, ठीक है। तो दो दिन आपने कॉलेज जाना है, वो भी कभी ऑनलाइन क्लास लगा लिया आपने तो वो बढ़िया, ज़्यादा जाना नहीं पड़ेगा कॉलेज। अगर आपको और शिफ्ट्स मिल रही हैं, वेकेशन होगी, सेमेस्टर ऑफ है, तो और शिफ्ट्स मिल गई तो है ना, रोज जाना होगा वहाँ पे काम पे, तो बेटर है रूम आपका वहीं पे होना चाहिए जहाँ पे आपकी वर्क प्लेस है। तो जहाँ मैं पहले रहता था टारनेट में, मेरा वहाँ ऑन एन एवरेज जो रूम रेंट आता था monthly that was six fifty dollars, ठीक है। और अभी जहाँ मैं वॉलेट में मूव हो गया हूँ तो यहाँ मेरा जो रूम रेंट है वो है सेवन हंड्रेड डॉलर्स, ठीक है, per month including all bills. वो सिक्स फिफ्टी भी इंक्लूडिंग ऑल बिल्स था। यार नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव करते हैं जो कि है डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। तो जब आप यहाँ मूव हो जाते हो यार, ऐसे बहुत सी डॉक्यूमेंट्स जो आपको आगे यहाँ पे बनानी पड़ती हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप अब देखो यार, आप आओगे यहाँ पे, आपने ऑब्वियसली पार्ट टाइम काम ढूंढना ही ढूंढना है, तो उसके लिए आपको टी एफ एन हो गया, ए बी एन हो गया, अपना क्या बोलते हैं ये लाइसेंस हो गया, ठीक है, ट्रैवल कार्ड, माइकी कार्ड, अगर आप Melbourne आ रहे हो तो माइकी कार्ड हो गया, और ऐसी और बैंक अकाउंट हो गया। ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स और ये सारी की सारी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंटेशन करनी पड़ती है, ठीक है। ये मतलब मेरा कहना तो यही होगा कि experience के साथ मैंने देखा है कि अगर आप आते ही ये सब कर लोगे ना तो आपके लिए बहुत बेटर होगा, क्योंकि ये ये टाइम लेती हैं चीज़ें, है ना, एकदम से आते ही तो बन नहीं जाती, क्योंकि T F N, A B N ये सब थोड़ा टाइम लेते हैं। ए बी एन तो चलो उसी दिन मिल जाता है, बट टी एफ एन आने में टाइम लगता है, और जब तक आपके पास टी एफ एन नंबर नहीं है तो आपको जॉब वगैरह भी आपको पता ही है फिर कितनी दिक्कत होने वाली है, क्योंकि वहाँ पे भी फिर वो टी एफ एन मांगते हैं। तो ये हो गया लाइसेंस। फिर आप आते ही अगर आप जल्दी अप्लाई कर दो तो जल्दी ही आपको लाइसेंस मिल जाता है, अदरवाइज यहाँ पे यार काफ़ी लंबी क्यू होती है लाइसेंस के लिए भी, बहुत देर तक लाइसेंस की, फिर वो टेस्ट डेट ये वो, और वैसे भी लाइसेंस का प्रोसेस बहुत तगड़ा है यहाँ पे। मॉड्यूल्स हैं, आपको लर्निंग मॉड्यूल्स हैं वो कंप्लीट करने पड़ते हैं, कुछ एक टेस्ट है ऑनलाइन वो देना पड़ता है, वो भी कई बार एक दो स्टेप में क्लियर होता है। भाई हमारा भी ऐसे ही हुआ था, मेरे दोस्त मैं तो हमारा भी एक दो स्टेप में क्लियर हुआ था, उसके फिर पैसे भी लगते हैं, फिर वो क्लियर होगा, उसके बाद आप ड्राइव टेस्ट दोगे, फिर आपका लाइसेंस आएगा। तो ये लाइसेंस का भी थोड़ा लंबा प्रोसेस होता है। बैंक अकाउंट तो चलो खुल जाता है उसी दिन, बट उसमें भी आपके डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे फिजिकली चाहिए होते हैं, तो वो नेक्स्ट डे ही आते ही आप कर लो तो वो बेटर है है ना। तो ये हो गया डॉक्यूमेंट। माइकी कार्ड तो चलो within five to ten minutes वो आपका बन ही जाएगा, वहाँ पे जाते ही कोई भी रेलवे स्टेशन पे चले जाओगे। ट्रांसपोर्ट का ना इम्पोर्टेंस हर जगह ही होता है, उसी तरीके से यहाँ पे भी है। अब आप जब नए नए आते हो, आपके पास कोई कार, बाइक या स्कूटी या कुछ भी साइकिल वगैरह तो होता नहीं है, है ना। तो मे बी अगर आप किसी अपने फ्रेंड के पास आ रहे हो या रिलेटिव के पास आ रहे हो, उनके पास होगी, थोड़े टाइम तक वो व्हीकल वगैरह आप यूज़ कर सकते हो, बट आपको खुद अपना परचेज तो करना ही पड़ेगा या रेंट भी लेना पड़ेगा, है ना। तो अब ऐसे ही मेरे साथ हुआ था कि जब मैं आया तो मैं अपने कज़न के पास था, तो उसके पास कार थी, तो हम लोग मीनवाइल वो यूज़ कर लेते थे, ग्रॉसरीज वगैरह या कहीं पे जाना है, है ना, बाहर जाना है, या अगर वो मेरे को कहीं पे यूजुअली ड्रॉप कर देता था बस स्टैंड पे या रेलवे स्टेशन पे, तो वो थोड़ा इजी होता था। बट जब मैं यहाँ मूव हुआ तो वो पहला वीक जो मेरा मेरा निकला था ऑलमोस्ट, वो मेरे को पता है यार बड़ा औखा हुआ था, क्योंकि मेरे को शॉप्स पे रोज़ चल के जाना पड़ता था, जॉब वगैरह पे चल के जाना पड़ता था वही, और है ना फिर काफ़ी टाइम भी लगता था, एनर्जी भी कंज्यूम होती थी, वो टाइम लगता भी बहुत था, चल के जाओ चल के आओ, कुछ भूल गया फिर से वापस जाओ। इस सीन को सॉर्ट करने के लिए फिर मैंने वही डिसाइड किया था कि मैं कार रेंट पे ले लेता हूँ। अब यार एक चीज़ आपको बताता हूँ, आपके पास कार आ जाती है ना तो आपके बहुत सारे ऑप्शंस, बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज आपके लिए ओपन हो जाती हैं, बहुत सारे डोज ओपन हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताऊं कि ठीक है, आपकी जहां भी शिफ्ट लगती है या आप जहां भी काम कर रहे हो, अगर उसने एकदम से कॉल किया कि यार एक और शिफ्ट है, बंदे की ज़रूरत है, है ना, और अभी अभी आना है, तो ये एक एग्जाम्पल है। अदरवाइज कहीं से भी कोई भी अपॉर्चुनिटी तो कहीं से भी आ सकती है ना। तो अगर आपके मैनेजर ने आपको कॉल कर दिया है ना, या स्टोर मैनेजर या कहीं पे भी जहां भी आप काम कर रहे हो उसने कॉल कर दिया कि यार अभी बंदे की ज़रूरत है, आ, आ जा, है ना, अगर आ सकता है तो। तो अभी आपके पास अगर व्हीकल है तो आप तो फट से निकल जाओगे ना, चले जाओगे, शिफ्ट हो गए, आपके बढ़िया पैसे एक्स्ट्रा बन गए। बट अगर आपके पास नहीं है व्हीकल तो आप ये देखोगे, किसी को कॉल करोगे कि कोई आए यार मेरे को लेके जाए, है ना, बंदा नहीं हुआ हुआ पता नहीं, तो तो ऐसी सिचुएशन है। ये एक वन ऑफ द एग्जाम्पल है। अगर आपके पास फिर से अगर कार है, ऊबर आपके पास ऑप्शन है, अगर आपके पास कोई काम है नहीं वैसे तो ऊबर कर सकते हो आप, है ना, ऊबर, डोर डैश हो गया, ये सब डिलीवरी वाली जॉब्स कर सकते हो। अब स्टूडेंट हो और क्या ही कर सकते हो ना, रिस्ट्रिक्शंस के अंदर रह के जो भी जितना भी काम कर सकते हो वो करोगे, ठीक है। तो ये आप आपको अपने आप ही बाद में पता लगेगा। तो मेरे को भी ये समझ आ गई थी वो फर्स्ट वीक में कि यार कार की इंपॉर्टेंस बहुत। अदरवाइज यार हाँ, मतलब आपके पास अगर नहीं है, आप नहीं ले सकते रेंट पे भी नहीं, तो एटलीस्ट साइकिल ले लो। आप ट्रेन का ना Melbourne में यार एक सीन है कि यहाँ पे डिस्ट्रप्शंस बहुत होती हैं कई बार। फॉर एग्जांपल मैं एपिंग की बात करूँ जहाँ पे मैं हूँ, तो अगर मेरे को यहाँ से सिटी जाना है तो कई बार ऐसा होता है कि यार डिस्ट्रप्शन की वजह से ना ये रूट ये लोग कैंसिल कर देते हैं, वो ट्रेन चल ही नहीं रही होती, फिर किसी कनेक्टिंग स्टेशन पे जाके आपको पहुंचना पड़ता है, वो लोग रिप्लेसमेंट बसेस अरेंज कर देते हैं। जैसे एपिंग से ही अगर ट्रेन नहीं जा रही तो एपिंग पे ही रिप्लेसमेंट बस होगी, वो आपको अगले नेक्स्ट कनेक्टिंग स्टेशन पे ले जाएगी जहाँ से ट्रेन चल रही होंगी। बट उसमें क्या है कि एक्स्ट्रा टाइम लगता है काफ़ी। तो वो टाइम वेस्ट करो, फिर खज्जल होना, ये वो है ना तो आपको पता ही है। अगर वही अगर मेरे पास कार हो, है ना तो बंदा आराम से चुपचाप निकल जाए, अपने टाइम से आए, अपने टाइम से जाए। तो लास्ट पॉइंट जो कि है होम सिकनेस इसकी बात करते हैं। तो घर वालों की याद आती है यार, सबको आती है, क्यों नहीं आती? आनी चाहिए इनफैक्ट अगर ना आए तो प्रॉब्लम है। तो याद तो आती है, सबकी आती है है ना? बंदा फील करता है, कुछ लाइफ में ऐसे पॉइंट्स आते भी हैं यहाँ पे, जब आपको एकदम ही बहुत गंदा वाला हिट करता है, एकदम से आपको रियलाइज़ होता है कि वो भाई साहब आप इतने दूर बैठे हो अपने घर से, अपने घर वालों से तो है ना, ऐसा फील होता है, थोड़े अलग थॉट्स आते भी हैं। बट ठीक है, अब आ गए हो आप, अब इसको फेस करो, अब आपने कुछ सोच के ही स्टेप उठाया था तो मैं तो यही कहूँगा। अब मैं अगर अपनी बात करूँ, अपने experience की बात करूँ, यार जब मैं आया था तो स्टार्टिंग में थोड़ा सा मेरे को लगा था कि यार क्या मतलब स्टार्टिंग के एक दो हफ़्ते तो नया नया शहर है, देखने में बढ़िया न्यू न्यू अलग अलग तरीके के घर, ये वो है ना, बढ़िया मज़ा सा आ रहा था, ठीक है अच्छा लग रहा था बट धीरे धीरे फिर पता लगा यार ये तो सारा कुछ खुद ही करना पड़ रहा है यहाँ पे। रियलिटी हिट भी करती है आपको कि अब सब कुछ खुद करना है, किसी पे आप रिलाई नहीं कर सकते। अब, अब आपको फिर ये धीरे धीरे हिट करना स्टार्ट करता है कि जब आपको ये पता लगता है कि यार अभी कोई ऐसा है नहीं आसपास आपके, या आपके साथ कोई ऐसा बंदा नहीं है जो आपके लिए अभी केयर करेगा ज़्यादा, है ना। आपकी फैमिली ऑब्वियसली अगर होती है तो सब कुछ ठीक चल रहा होता है, आपको देखने वाले होते हैं ना। कोई सिचुएशन मतलब मान लो बुखार हो गया डाउन हो गया तो ठीक है, फैमिली होती है तो टेक केयर हो जाता है, बढ़िया ना, भाई बहन बढ़िया अपने हँसी मजाक चलता रहता है। बट यहाँ पे सिचुएशन फिर अलग हो जाती है कि आप सिर्फ फ़ोन से कनेक्टेड हो, बात हो जाती है, चलो ये तो बढ़िया है, भगवान का शुक्र है कि है ना वीडियो फ़ोन्स वगैरह है, वीडियो कॉल से बात होती है। पहले वाले तो पता नहीं बेचारे कैसे रहते होंगे, चलो। तो ये वाला सीन है कि अभी फिर यहाँ पे कोई होता नहीं है तो आप बस अपने हिसाब से अपने दम पे होते हैं, अपने आप को अपने मेंटेन करके रखना है कि बुखार ना हो जाए, ध्यान रखना है, है ना, खाने पीने का अपना पूरा प्रॉपर ध्यान रखना है। तो ये सब चीज़ें हैं जिनसे बंदा मैच्योर बनता है यार, ठीक है होम सिकनेस होती है बट मैं यही कहूँगा कि इसको अच्छे से बोल्डली फेस करो, कोई इशू नहीं है, अपना हिम्मत से लगे रहो और बाकी अपने घर वालों से कंसिस्टेंटली बात करते रहो, मॉरल सपोर्ट ही है यार, वो बढ़िया आराम से अपने आपको वो भी बूस्ट अप करेंगे, आपसे अच्छी अच्छी बातें करेंगे। तो अपना माइंड ऑक्यूपाइड रखो, कुछ अच्छी चीज़ें करते रहो। अब यूजुअली यार मैं जब अकेला होता हूँ या मैं कभी लो फील करता हूँ तो मेरा यही होता है कि मैं गाने वाने लगा के बैठ जाता हूँ आराम से, अपने गाने वाने लगा के थोड़ा इधर उधर घूम लिया फिर लिया, है ना, गेड़ी मार ली, बाहर जाके घूम लिया। तो यही है कि अपना मन डाइवर्ट करने वाली बात है, जितना ज़्यादा पुराना पीछे सोचोगे उतना ही ज़्यादा फिर होम सिकनेस फील हो गई।
ठीक है यार, कुछ लोगों को ज़्यादा होती भी है, उन, उनमें कोई गलत, उसमें कोई गलत बात भी नहीं है, उनका फॉल्ट भी नहीं है, होता है, नेचर होता है सबका। बट मैं फिर भी ये बोलूँगा पॉजिटिवली रहें, आराम से बढ़िया रहें। तो मैं तो बस यही कोशिश करता हूँ कि जितना हो सके अपने आप को बढ़िया बूस्टअप रखूँ और बढ़िया आराम से चलता रहूँ। अभी तक ठीक है, वर्थ लग रहा है, काफ़ी कुछ सीखा है, experiences नए नए हुए हैं। तो इससे क्या है, बंदा ना काफ़ी रिस्पॉन्सिबल बन जाता है, काफ़ी चीज़ें उसको पता लग जाती हैं कि कहाँ पे क्या करना है, खुद उसको डिसीजन मेकिंग अच्छी खासी हो जाती है। तो उसको पता लग जाता है कि मतलब कहाँ खर्च करना है, कहाँ नहीं करना है, फालतू और फिजूल ये सब जो भी खर्चे होते हैं ये समझ आने लगते हैं भाई, एक्चुअल में समझ आने लगते हैं। खाने की बात करें, काफ़ी हमने खाने की बात करी है, तो उसमें भी आपको ये पता लग जाता है कि यार अब हेल्दी क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों खाना है, बॉडी को मेंटेन करके रखना है, क्योंकि बॉडी मेंटेन नहीं होगी तो फिर यहाँ पे कुछ भी नहीं कर पाओगे। पढ़, पढ़ने आए हो अल्टीमेटली, पढ़ाई भी करनी होती है, स्टडीज़ भी आपको पैरेलली वो करनी होती हैं। तो ये सब चीज़ें हैं जो आपको अपने आप ही फिर धीरे धीरे ना समझ आने लग पड़ती हैं कि क्या करना है, कैसे करना है। तो ये मेरा experience था यार, जो कि मैंने आपसे शेयर किया। हो सकता है कुछ बातें मैंने अलग कर ली हो या कुछ गलत लगी हो आपको, तो I am really sorry about that. बाकी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ let me know कि आपको कैसी लगी बातें by writing in the comment section. अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। कोशिश करूंगा कुछ और अच्छा लेके आऊँ, कुछ और धीरे धीरे हम लोग अच्छे अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए guys keep loving, keep support, और प्लीज़ यार सपोर्ट करो, थोड़ा सब्सक्राइब करो और लाइक शेयर करो। Thank you, thank you for watching, bye, जय हिंद।